Shikha Deepti जी, माइक आप ले लीजिए। Shikha Deepti जी, मैं आपके बारे में भी पढ़ रही थी, तो मैंने पढ़ा कि आप बहुत अच्छा लिखती हैं, बहुत अच्छा गाती भी हैं।
जी। जी, जी, जी।
भजन आपने कई लिखे हैं, कई भजन आप गाती भी हैं, वो भी ज़रूर हम चाहेंगे दो तीन लाइनें आप गुनगुनाइए।
जी।
लेकिन बदलाव की जब बात आती है तो अलग-अलग क्षेत्रों में जो लोग होते हैं उनसे ये पूछा जाता है कि मोदी सरकार आने के बाद क्या बदलाव आए, कवियों के जीवन में क्या बदलाव आया।
जी।
अगर आप कहेंगी कवियों के लिए क्या सरकार ने कुछ खास किया, आपको क्या पसंद है, किस तरह से बदलाव 2019 के बाद आप देखती हैं?
अंजलि जी सॉरी मैं बीच में बोल रही हूँ, लेकिन ये कवियों के बदलाव की सारी कहानियाँ शायद मैंने बहुत सारी लिखी हैं। वो तो बेचारी भोली भाली सी किसी भी सरकार में बहुत अच्छी कविताएं वो कर लेती हैं। <laughs> तो आप उनसे कुछ और भी पूछ सकते हैं।
नहीं, वो हम भजन भी गुनगुन गुनगुनवाएंगे उनसे दो तीन लाइनें, लेकिन पहले मेरा सवाल।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए मैं शुरुआत कर देती हूँ क्योंकि दीदी यहाँ पर बैठी हुई हैं और वो हम सबकी आइडल हैं, अनामिका दीदी। तो और अभी अस्थाना जी ने कहा था कि Nari Shakti ज़्यादा बैठी हुई है, तो मैं वहीं से चार पंक्तियों से शुरुआत करना चाहती हूँ। और सामने भी बहुत सारी Nari Shakti हैं, आप सभी के लिए भी ये चार पंक्तियाँ समर्पित करती हूँ। और मेरी सबसे प्रिय पंक्तियाँ हैं ये। समझ कर सार जीवन का मैं गीता बन के निकलूंगी, समर्पण कर स्वयं का मैं विनीता बन के निकलूंगी। मेरी आँखों के दंडक वन में तुम वनवास तो काटो, मेरी आँखों के दंडक वन में तुम वनवास तो काटो, मुझे है राम की सौगंध सीता बन के निकलूंगी। मुझे है। बहुत बहुत आभार। इसी से मिलती हुई चार पंक्तियां और Nari Shakti को समर्पित करती हूँ। आज की नारी कैसी है? समझते हो जिसे अबला, वो अब नारी नहीं हूँ मैं। खड़ी हूँ पैर पर अपने कि बेचारी नहीं हूँ मैं। मिली कठिनाइयाँ मुझको बहुत संघर्ष के पथ पर, लड़ी हालात से डट कर कभी हारी नहीं हूँ मैं।
क्या बात है।
चार पंक्तियां रिश्तों पे और सुना देती हूँ कि देखिए, जब हम खुशियों में होते हैं, खुश होते हैं, तो हमारे साथ बहुत सारे मित्र जुड़ जाते हैं, मगर जब हम दुख में होते हैं या दुख की परिस्थितियों में होते हैं, तब हमारे अपने कौन होते हैं, इन पर ये पंक्तियां सुनिएगा।
भरोसे में बंधे बंधन भी अक्सर टूट जाते हैं, जरा सी बात लग जाए सगे भी रूठ जाते हैं, मगर रिश्तों को मुश्किल की घड़ी में आजमा लेना, मगर रिश्तों को मुश्किल की घड़ी में आजमा लेना, कि अपने अपने होते हैं पराए छूट जाते हैं।
क्या बात है, रिश्तों पर, महिलाओं पर बहुत खूबसूरत पंक्तियां आपकी मुझे लगी। अ, अस्थाना जी से जब मैंने सवाल पूछा था तो अस्थाना जी कह रहे थे मुझे डर लग रहा है, और शायद आधा डर, आधी आबादी महिलाओं को देखकर उनको यहाँ पर, क्योंकि, अ, मंच पर भी महिलाओं की ज्यादा तादाद है।